हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to Kattiz Kitchen. देख रहे हैं ना, बढ़िया सा लड्डू, एकदम HIGH PROTEIN वाला लड्डू है। सिर्फ दो चम्मच घी में बनके तैयार हो जाता है। इसमें ना ही शक्कर पड़ेगा और ना ही पाक बनाने की मेहनत। एकदम पटापट से बनने वाला ये लड्डू कैसे बनाना है आज देखेंगे Kattiz Kitchen में। सुबह सुबह भूख के लिए ना ही बिस्किट और ना ही रस्क, एक लड्डू दीजिए। Normally sports person, film star सब फिटनेस के लिए ऐसे ही लड्डू यूज़ करते हैं ताकि अननेसेसरी मैदे का बिस्किट ना खाए। हेल्दी है, कैसे बनाना है चलो देखेंगे। मैंने इसके लिए लिया है एक बोल, एक बड़ा बर्तन में मूंगफली। इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। एकदम मीडियम से भी कम आंच में इसे हम फ्राई करना है, इसे रोस्ट करना है। ये रोस्ट होने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप ऐसे रोस्ट करते हुए थोड़ा सा ध्यान रखिए कि ऐसे स्पॉट्स आने के बाद और भी थोड़ा कम कर दीजिए फ्लेम। ये कम से कम दस से पंद्रह मिनट में हो जाता है। देखिए अब ये रेडी है। जैसे आप ब्लैक स्पॉट्स देख रहे हैं ना, ऐसे ब्लैक स्पॉट्स आ गया तो ये रेडी है। ये ठंडा होने के बाद हम ऐसे हाथ से, नहीं तो पॉलीथीन कवर में डाल के हम इसका स्किन निकाल सकते हैं। ऊपर का छिलका पूरा निकालने के बाद इन दोनों को सेपरेट करेंगे। मैंने एक प्लेट में डाल के सेपरेट किया है। आप एक सीव में या छन्नी जैसा बड़ा होल वाला छन्नी में डाल के साफ़ कर सकते हैं। अभी मैं चम्मच दिखा रही हूँ ना, ऐसे चम्मच डाल में डाल के हिलाएंगे ना तो भी साफ़ हो जाएगा। इसको हम मिक्सी में दरदरा पीसेंगे, एकदम फाइन पाउडर भी नहीं और ज़्यादा जाड़ा भी नहीं, थोड़ा दरदरा इसको पीसेंगे। अभी हम सब शेंगदाने को अच्छी तरह से पीस के पाउडर कर लेंगे। अभी इसको हम ना ही पकाना है, ऐसे ही ड्राई में ही हमारा लड्डू बन के रेडी हो जाएगा, तो इसका प्रोटीन भी हमें अच्छी तरह से मिल जाएगी। मैंने लिया है ऑर्गेनिक गुड़, इसमें केमिकल फ्री गुड़ है। केमिकल फ्री गुड़ नॉर्मली एकदम सॉफ्ट रहता है, लेकिन हमें कूटना नहीं है, ऐसे हमें पीसना है। ये इसे ग्रेटर से ग्रेट करना है। ग्रेट करने से क्या होता है, एकदम सॉफ्ट बन के रेडी हो जाता है गुड़। गुड़ को आधा डालेंगे, जितना एक जियो बाउल से हमने एक बाउल शेंगदाना लिया था उसी बाउल से आधा गुड़, एक मूंगफली को आधा गुड़ उसको लिया। और अभी हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। दो चम्मच लिया है देसी घी। ये गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे, आपके हिसाब से डालिए, जितना ज़्यादा चाहिए डालिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं। मैंने लिया है काजू और बादाम, एकदम फाइन कट किया है उनको। और लिया है एक वाटी ग्रेटेड कोकोनट, मैंने कद्दूकस किया है ड्राई कोकोनट को, थोड़ा सा इलायची और थोड़ा सा जायफल, दोनों वन फोर्थ स्पून जितना लिया है। इलायची पाउडर और जायफल पाउडर डालने के बाद तीन से चार मिनट तक हाथ हिलाए एकदम लो फ्लेम में। ये गोल्डन ब्राउन होना है। ऐसे गोल्डन ब्राउन होते ही हम लोग मिक्स कर देंगे शेंगदाना पाउडर के साथ। अभी हम सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाएंगे। ऐसे पहले में थोड़ा गर्म रहता है ना, इसलिए मैं दो मिनट के लिए स्पून से हाथ हिलाया और उसके बाद हाथ से अच्छे से मसल मसल कर उसको सॉफ्ट पाउडर बना दीजिए। ऐसा नहीं होना है कि एक जगह गुड़ बैठ जाए और एक जगह शेंगदाना पाउडर। गुड़ और शेंगदाना पाउडर अच्छी तरह से मिक्स होना है, दोनों एक एक जगह पे बिल्कुल भी नहीं। दो से तीन मिनट लगेगा ऊपर नीचे करके अच्छे से आप इसको मिक्स कर दीजिए। अभी आप बिल्कुल और घी वगैरह कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं, एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं और अच्छा सा लड्डू बन के तैयार हो जाता है। दस पंद्रह मिनट में आप तीस चालीस लड्डू आराम से बना सकते हैं। जो बर्तन मैंने लिया था उससे थर्टी सिक्स लड्डूस बना है। आप डेफिनेटली ट्राई कीजिए, अपने हिसाब से आप बर्तन लीजिए, जितना लड्डू चाहिए उतना ट्राई करके देखिए। हेल्दी है और बच्चों के लिए तो बहुत ही सुपर फूड है ये। सुबह नाश्ते के में या, या डिब्बे में एक डाल के देंगे तो भी मॉर्निंग ब्रेकफास्ट का जो ब्रेक होता है उसमें भी बहुत ही अच्छा रहता है। दो महीने तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। हेल्दी है और आप बनाने में भी बहुत ही ईजी है। पाक ऊपर नीचे हो गया, ख़राब हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हंड्रेड परसेंट गारंटीड है। Subscribe Kattiz Kitchen and press the bell icon.